जय Shri Krishna viewers, welcome to Astro Intelligence videos. आज की वीडियो का टाइटल है आकाशिक रिकॉर्ड्स, और ये टाइटल एक्चुअल में मुझे आप जैसे एक दर्शक ने भेजा, साथ ही में उसने मुझे एक वीडियो भेजी जिसमें बहुत से मेस्मराइज तरीके से लोगों को बताने का प्रयास किया गया है कि आकाशिक रिकॉर्ड्स क्या है। सो उस दर्शक ने मुझसे रिक्वेस्ट करी कि सर आप आकाशिक रिकॉर्ड्स की सच्चाई के बारे में एक वीडियो बनाइए। सो उसी दर्शक की इच्छा का सम्मान करते हुए दर्शकों आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि सच्चाई में आकाशिक रिकॉर्ड्स क्या हैं, उसको देखना है तो कैसे देखना है, समझना है तो कैसे समझना है, और अगर वो है तो उसका उपयोग कैसे किया जा सकता है। बाकी दर्शकों, वीडियो शुरू होने से पहले जो रिक्वेस्ट पुरानी वीडियोस में मैं सबसे आखिर में करता था, ये थोड़ा सा चेंज अब मैं शुरुआत कर रहा हूं कि जिन जिन दर्शकों ने हमारे इस Astro Intelligence चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया वो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर करें, और जिन जिन को वीडियोस पसंद आए वो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके इस वैदिक ज्योतिष की ज्योति को, इस प्रकाश को, नॉलेज के प्रकाश को ज़्यादा से ज़्यादा घरों तक पहुंचाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मगर दर्शकों, कुछ दर्शकों की शिकायत होती थी कि हमें आपकी नोटिफिकेशन नहीं मिलती, सो दर्शकों आप बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो अब मैं दर्शकों शुरुआत करता हूं आज के वीडियो की, जिसका टाइटल है आकाशिक रिकॉर्ड्स। जो दर्शकों वीडियो मैंने देखी, उस वीडियो में एक बहुत बड़े रिलीजियस ग्रुप के साथ संबंधित इंसान ने वो वीडियो बनाई थी और उसने बहुत मेस्मराइजिंग तरीके से, बहुत हिप्नोटिक तरीके से लोगों को बताने का प्रयास किया कि आदमी की आकाशिक रिकॉर्ड्स होते हैं और ये जो आकाशिक रिकॉर्ड्स हैं ये एक ऐसी जगह पर स्टोर किए जाते हैं जिसको हम कह सकते हैं कि धर्मराज, यमराज और उनके अकाउंटेंट जो सब लेखा जोखा रखते हैं, उनका किसी के भी कर्मों का हिसाब किताब रखते हैं। उन्होंने ये बताने का प्रयास किया कि इस तरह की एक किताब होती है जिसे आकाशिक रिकॉर्ड्स कहा जाता है और ये बड़ी सेफ जगह पर रखी जाती है। और जब कोई इंसान हमारे पास आता है तो वो जब हमसे रिक्वेस्ट करता है, हम उसे कहते हैं कि आप कुछ मंत्र बोलिए। मंत्र बोलने से मतलब हमारे लिए उन आकाशिक रिकॉर्ड्स की एंट्री हो जाती है, यानी कि हमें अलाउ कर दिया जाता है कि हम उन आकाशिक रिकॉर्ड्स को पढ़ पाएं।
और हम उन Akashic records को पढ़ते हैं और उन Akashic records के बारे में उन लोगों को बताते हैं। उस वीडियो बनाने वाले ने इस तरह से प्रेजेंट करने का प्रयास किया जैसे ये बहुत बड़ी मिस्ट्री साइंस है। पता नहीं Akashic records एक ऐसी जगह पर, एक ऐसे स्ट्रांग रूम में आकाश में रखे हुए हैं और वहां पर ये जिस तरह चित्रगुप्त का वो कमरा है, चित्रगुप्त के कमरे में जैसे ही कोई इंसान मंत्र बोल के संकल्प लेता है तो उसको अलाउ कर दिया जाता है कि आप चित्रगुप्त के कमरे में जाइए, और वो इंसान उन कोड्स को पढ़ लेता है और वो कोड्स को पढ़कर उस इंसान को आके उसके पिछले जन्मों के कर्मों के बारे में बताता है। दर्शकों, ये एक्चुअल में और कुछ नहीं है, लोगों को डराने की बातें हैं। देखिए, यमराज के पास तो एक ही बार जाया जा सकता है और वहां पर जाने का एक ही रास्ता है, वो है मृत्यु। और मृत्यु जब हो गई तो वो तो हो गई, फिर हम वापस नहीं आ सकते। और दर्शकों, स्पिरिचुअलिटी में जब हम परमात्मा के सब्जेक्ट की बात करते हैं, इस साइंस की बात करते हैं जिसके द्वारा हम जीवन को जानने का प्रयास करते हैं, उसमें इस तरह के झूठ, इस तरह की एब्सर्ड नॉलेज की कोई वैल्यू नहीं है। परमात्मा कभी नहीं कहता कि हम किसी को डराएं। अब ये जो यमराज का कॉन्सेप्ट है ये आपको समझाने के लिए है, चित्रगुप्त का कॉन्सेप्ट है ये आपको समझाने के लिए है कि आपको आपके कर्मों का लेखा जोखा लेना पड़ता है, और ये सच्चाई की बात है। चित्रगुप्त सच्चाई नहीं है, मगर आपके कर्म और कर्म का फल ये सच्चाई है। और वैदिक ज्योतिष इन चीजों को बहुत क्लियरली और बिना लाग लपेट के, बिना किसी को डराए, बिना किसी को मेस्मराइज किए समझाता है कि हम जो भी कर्म करते हैं उसका फल किसी और को नहीं, वो हमें ही भोगना होता है। और उस कर्म को करने से लेकर उस फल को भोगने तक इसमें परमात्मा का एक्चुअल में कोई रोल नहीं है, ये आपका ही किया धरा है। जो बीज आप बीजते हो कर्मों के द्वारा, जब फसल बन जाती है उस फसल को आपको ही काटना होता है। मगर आज के वीडियो का दर्शकों टॉपिक है Akashic records. Akashic record से लोगों के जहन में एक चीज आनी शुरू हो जाती है कि कहीं ना कहीं कोई चीज है जो आकाश में पड़ी है, मगर दर्शकों ऐसा कुछ नहीं है। वैदिक ज्योतिष में इन सभी प्रश्नों का उत्तर बहुत आसानी से ऋषियों ने दिया है।
आकाश तत्व क्या है? आकाश ये स्काई की बात नहीं हो रही, उस आकाश तत्व की बात हो रही है। आकाश तत्व के अंदर अगर हम बात करें, हमारे ज्योतिष में, स्पेशली वैदिक ज्योतिष में, आकाश तत्व को इंग्लिश में ईथर बोल दिया जाता है। अब ईथर का जो प्लेनेट है वो प्लेनेट है देवगुरु बृहस्पति। अब देवगुरु बृहस्पति, जो दर्शक हमारे इस चैनल से काफी लंबे समय से जुड़े हुए हैं, वो सब मेरे इस थॉट प्रोसेस को जानते हैं कि जब भी मैं देवगुरु जुपिटर की बात करता हूं तो मैं हमेशा एक लाइन ऐड करता हूं कि देवगुरु जुपिटर के पास आपकी क्रिएशन की कॉन्स्टिट्यूशन की नॉलेज है। वो जो कोड्स, जो मिस्ट्री कोड्स किसी की भी क्रिएशन में काम आते हैं, वो कोड्स नॉलेज के फॉर्म में देवगुरु जुपिटर के पास है। ईथर, आकाश, आकाश तत्व किसका है? वो देवगुरु जुपिटर का है, बृहस्पति का है। अब आकाशिक तत्व में इस तरह की नॉलेज का पड़ा होना, हम कह सकते हैं कि ये Akashic Records हैं। मगर सबके रिकॉर्ड्स, जो भी हम कर्म करते हैं, ये कोई कर्म इसी जीवन में करेंगे ऐसा तो नहीं है, या सिर्फ पिछले जीवन का कर्म है सिर्फ उसी कर्म का रिकॉर्ड बनेगा। दर्शकों, ऐसा नहीं है। जब भी हमारी क्रिएशन होती है, यानी कि परम आत्मा, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस, उससे जब आत्मा का छोटा सा अंश अलग होता है, उसको जीवन दिया जाता है एक पर्पस के लिए कि आपको लाइफ में एवोल्यूशन लेनी है, अपने आप को डेवलप करना है, और उस आत्मा के साथ कर्मों को बांध दिया जाता है। तो हम कर्म लेकर पैदा होते हैं, और ये कर्म कोई दो जन्म चार जन्म की बात नहीं है। अगर हम ऑनेस्टली इस बात को समझें, अब तक जो मानस जीवन हमें मिला है, पता नहीं कितने जीवन हम पीछे जी चुके हैं, और हर जीवन का कर्मों का लेखा जोखा कह लीजिए, वो एक मेमोरी के फॉर्म में इकट्ठा होता जाता है। जितने भी कर्म हम करते हैं वो सब कलेक्ट होते जाते हैं, इकट्ठे होते जाते हैं। जिन जिन कार्मिक चीजों की कंप्लीशन हो जाती है वो कंप्लीट हो जाते हैं, बाकी का वो कंप्लीशन का प्रोसेस चलता रहता है। जब तक इंसान इस कर्मों के बंधन से वो डिजायर्ड नॉलेज ना ले ले और कर्मों के बंधन से पार हो जाए, कर्मों के बंधन से मुक्त हो जाए। यही लाइफ की फिलॉसफी है। अब हमारे वैदिक ज्योतिष में हमारे पास्ट के बारे में कौन सा प्लेनेट बताता है? वो है केतु। केतु को हम जानते हैं कि केतु हमारा पास्ट है।
पिछले जन्मों में जो भी कर्मों के माध्यम से हमने इकट्ठा किया, कलेक्ट किया, एक्वायर किया, वो सब केतु में स्टोर्ड है। अब केतु और जुपिटर का संबंध आप देखिए, आज मैं आपको यह संबंध बताने वाला हूं। वैसे भी हम केतु को क्या कहते हैं? केतु को हम गणपति के साथ मिला देते हैं। अब केतु गणपति, अब गणपति, अब आप देखिए गणपति की क्रिएशन को समझिए कि वहां पर परमात्मा ने आपको समझाने के लिए या उन ऋषियों ने, क्योंकि परमात्मा ने अगर कोई भी चीज समझानी है, कोई मीडियम कोई माध्यम तो यूज होता है, तो वो ऋषियों के माध्यम से उन्होंने इस थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट को समझाने का प्रयास किया कि गणपति क्या है, गणपति में केतु हम कैसे इकट्ठा करते हैं, गणपति क्या है, गणेश, गणेश क्या है? ये भगवान शिव और पार्वती की बायोलॉजिक संतान नहीं है। पार्वती जी जब अकेली हैं, उन्होंने अपना मन बहलाने के लिए अपने उबटन से एक गुड्डा बनाया और उस गुड्डे के अंदर उन्होंने प्राण फूंक दिए। अब वो तो है गणेश, मगर गणेश अभी गणपति नहीं बने। गणपति बनने के लिए जब तक भगवान शिव का उसमें रोल नहीं आएगा तब तक वो गणपति कैसे बन सकते थे। सो वो स्टोरी है कि उसमें युद्ध हुआ, भगवान शिव ने गणेश का सिर काट दिया, उसके बाद पार्वती जी बहुत गुस्सा हुई, फिर उन्होंने एक सिर को खोजा और वो सिर उस बच्चे के धड़ के ऊपर लगा दिया गया और उसको बोला गया ये आपके प्रथम देवता है, भगवान गणपति उनका नाम दे दिया गया। अब आप देखिए, गणपति बनने के लिए भी एक बार मृत्यु आएगी। पिछले जीवन की बातों की बात जब हम करते हैं, पिछले जन्मों की, तो गणपति के अंदर उसी जीवन में एक मृत्यु आ गई थी। शरीर धड़ पिछले जीवन का है, सिर अगले जीवन का है। और यही तो बात है कि अगर आप इसे समझ पाओ, और इसी कोड को समझाने के लिए देवगुरु बृहस्पति हैं। अब ये दोनों चीजें कहां पड़ी हैं? अब आप किसी भी जातक का अगर आप चार्ट देखोगे तो हम कहते हैं एनर्जीज तो पड़ी होती हैं मूलाधार चक्र में, मगर किसी का भी मूल, मूल नक्षत्र पर्टिकुलरली दर्शकों यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज बन जाता है। अब वो जो मूल नक्षत्र है, मूल नक्षत्र किसका है? वो आपके भाग्य के स्थान का पहला नक्षत्र है। गंडांत के बाद केतु का नक्षत्र है मूल, और मूल आपका क्या है? आपका वो रूट सोर्स है जहां से आपके बारे में जाना जा सकता है। यहां पर आपके वो जो पिछले जन्मों के रिकॉर्ड्स पड़े हैं वो मूल नक्षत्र के अंदर पड़े हैं। तो और, और आकाशिक रिकॉर्ड्स कहीं आकाश में वो चित्रगुप्त के पास नहीं पड़े, वो आपके मूल नक्षत्र में, आपके भाग्य स्थान में पड़े हैं। और केतु, केतु को हम जानते हैं कि केतु डेथ भी है और केतु नई बिगनिंग भी है। तभी तो जुपिटर और केतु को हम समकक्ष रखते हैं, बराबर से रखते हैं, क्योंकि दोनों का अगर नॉलेज की बात करेंगे तो एक ही तरह की बात है। तो यहां पर मूल नक्षत्र, गणपति प्रथम देवता, केतु महाराज और देवगुरु बृहस्पति यहां पर आपके नवम स्थान में इकट्ठे हो जाते हैं। और इसका स्वामित्व किसके पास होता है? स्वामित्व होता है देवगुरु बृहस्पति के पास। सो दर्शकों, क्लियरली आप समझ लें कि आकाशिक रिकॉर्ड्स कहीं आकाश में नहीं पड़े, वो आपके चार्ट में, आपके नाइन्थ हाउस में, आपकी सेजिटेरियस राशि में, मूल नक्षत्र में पड़े हैं। और जब आप इस तरह अपने पास्ट को जानने की बात करते हो कि हमने पिछले जन्मों में क्या किया, कौन से अच्छे बुरे कर्म किए जिसका फल इस जीवन में हमें अच्छे बुरे के रूप में मिल रहा है, अगर आप उस खेल को जानना चाहते हो, अपने मूल नक्षत्र को देखो। आपके मूल नक्षत्र के अंदर सभी वो मेमोरी पड़ी है, वो आपका मूल है। और आपके चार्ट में ये सिर्फ एक ही मूल नहीं है, दूसरा मूल भी है दर्शकों, जहां पर आपकी जीवन दायिनी शक्ति, आपका एनर्जी लेवल, मतलब वो जो एनर्जी, इकट्ठी एनर्जी, वो आपके मूलाधार में, आपके अष्टम में पड़ी होती है। अब ये जो चीज है, ये अष्टम और नवम का खेल दर्शकों बहुत खूबसूरत खेल है। आपकी एनर्जी mooladhaar chakra में पड़ी है और आपकी वो जो मेमोरी, वो जो आकाशिक रिकॉर्ड्स, वो आपके मूल नक्षत्र में पड़े हैं। सो इसी वजह से देवगुरु बृहस्पति किसी के भी चार्ट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? तभी हम कहते हैं ना कि बृहस्पति आपके भाग्य को बताने वाला है। और भाग्य क्या होता है दर्शकों? भाग्य आपका पास्ट ही तो है। जो कैपेबिलिटीज, जो क्वालिटीज, जो अच्छी चीजें हम पीछे से कैरी करके ला रहे हैं, वही तो आपका भाग्य है।
और उसको देने वाला कौन है? देवगुरु बृहस्पति है। सो, यहां पर ये जो कंफ्यूजन्स आजकल फैलाई जा रही हैं कि Akashic Records पता नहीं मतलब यानी कहाँ पड़े हैं और वो देवदूत बन के या हम कह सकते हैं यमदूत बन के उनको अलाउ कर दिया जाता है और वो वहाँ जाकर वो रिकॉर्ड्स को पढ़ते हैं, फिर आके बताते हैं, फिर वो अपने तरीके से आपको सा, साधनाएं बताते हैं। दर्शकों, ये एक ऐसी साइंस है जिसके अंदर आपको जाना नहीं चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ कुछ नहीं, डराने का खेल है, मेस्मराइज करने का खेल है, हिप्नोटाइज करने का खेल है। क्योंकि आम जनमानस साइकोलॉजी बहुत कमजोर है, लोग डरते हैं और साथ ही में क्यूरोसिटी होती है, उत्सुकता होती है, भाई जान लें, समझ लें पिछले जीवन में क्या था, अगर हमें वो पता लग जाए कि हमसे पिछले जीवन में गलती हुई है, हम उसको सुधार लें। हालांकि दर्शकों एक बात बताओ, गलती कैसे सुधारी जा सकती है जो पिछले जन्मों में कर दिया आपने, जो बीज आपने बो दिया, अब वो तो पेड़ बन गया भाई, अब उस पेड़ की छाया आपको लेनी पड़ेगी, उस पेड़ का फल आपको खाना पड़ेगा, वो चाहे कड़वा ही क्यों ना हो। सो जान भी लोगे उन Akashic Records को, क्या कर सकते हो? हम अपने पास्ट को कभी अंडू थोड़ा कर सकते हैं। हाँ, पास्ट की चीजों को समझकर उस ज्ञान द्वारा, और ज्ञान का संबंध जुपिटर से है, तभी तो जुपिटर नॉलेज देता है कि हमने जो गलती पीछे कर ली, जिसकी वजह से ये पेड़ बन गया, जिसके फल कड़वे हैं, अब हम दोबारा ऐसा कर्म ना करें, दोबारा ऐसा बीज ना बीजें जिससे इस तरह का फल फिर बने और दोबारा से हमें उसके फल खाने पड़े। दर्शकों, ये साइंस जो है, जिसको हम स्पिरिचुअल साइंस कहते हैं, इसमें डराने का खेल नहीं होता, इसमें समझाने का खेल होता है। और Astro Intelligence ये एक ऐसा अकेला चैनल है जहां पर हर तरह के डर, हर तरह के फियर साइकोसिस से निकाल कर आपको क्लियर कट स्पिरिचुअल परमात्मा की तरह, आ, मतलब अगर हम बात करें कि परमात्मा द्वारा जो पॉजिटिविटी की बात होती है वो देने का प्रयास किया जाता है, डराने का खेल नहीं किया जाता। और दर्शकों, ये आप बिल्कुल क्लियरली समझ लें कि Akashic Records उससे डरने की जरूरत नहीं है। Akashic Records क्या है दर्शकों? आपकी ही तो मेमोरी है, आपने जो पीछे किया, अब वो स्टोर कहां होगा? वो आपके ही मन के अंदर स्टोर होगा।
हम कहते हैं ना कि मृत्यु पे क्या होता है, सब चीजें इकट्ठी होकर संस्कार फॉर्म में मन के साथ अटैच हो जाती हैं। अब जब नया जीवन मिलता है तो आत्मा मणिपुर चक्र द्वारा किसी भी इंसान के नाभि क्षेत्र से उसके अंदर प्रविष्ट होती है। अब जब आत्मा वहां प्रविष्ट होती है तो आत्मा के साथ ही क्या होता है, मन साथ में आता है और मन के साथ वो संस्कार वहीं से एंटर कर जाते हैं। सो केतु अकेला नहीं। अगर आप उन Akashic records की कंप्लीट जानकारी चाहते हो, मूल नक्षत्र पहला हिंट है दर्शकों। अब मूल नक्षत्र के साथ आपके केतु का डिस्टेंस कितना है आप उसको देखिए। आपके चार्ट में केतु महाराज कहां अपना झंडा गाड़े बैठे हैं और फिर केतु महाराज से आपका मन कितनी दूर बैठा है उसको देखना पड़ेगा आपको। और कुछ चीजें कार्मिक बंधन की होती हैं। कार्मिक बंधन को जानने के लिए आपको शनि महाराज की प्लेसमेंट देखनी पड़ेगी। सो, ये खेल जो है ये Akashic records डराने का नहीं है, समझने का है। अगर आपने अंडरस्टैंड कर लिए कि भाई पीछे मैं इस तरह का आदमी था, <coughs> एक्सक्यूज मी, कि पीछे ये खेल मैंने खेला, ये गलतियां मुझसे हुई, सो क्या करोगे आप? आप इस जीवन में वो गलती नहीं करोगे। आप पिछले जीवन में आप गिरे थे, आप ऊपर देख रहे थे, सामने नहीं देखा आपने, नीचे नहीं देखा, नीचे पत्थर आया, आपका पांव उसमें रपटा और आप गिर गए, आपकी मृत्यु हो गई। इस जन्म में आप वो गलती ना करें तो उसके लिए आपको क्या करना है कि अपनी दृष्टि को नीचे लेकर आना है। दर्शकों, ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग की बात है, इसमें कोई रेमेडीज नहीं चाहिए, इसमें कोई डराने का खेल नहीं चाहिए, इसमें कोई पूजा पाठ नहीं चाहिए, इसमें सिर्फ दृष्टि, आंखें और सबसे बड़ी बात साक्षी भाव, बस दैट्स ऑल। वेदों में दर्शकों यही तो चीजें बताई गई हैं, वेदों में डराने का खेल कहीं नहीं किया गया। सो दर्शकों, Akashic records या ऐसे सब्जेक्ट्स जिसके द्वारा समाज में बहुत ज्यादा डराने का खेल किया जाता है, इससे बचें, सही तरीके की नॉलेज लें। ये टॉपिक दर्शकों जो है Akashic records का, ये फर्स्ट पार्ट है। इसका सेकंड पार्ट मैं आपको आगे देने वाला हूं, जिसमें मैं आपको आगे की चीज है समझाने का प्रयास करूंगा कि जैसा मैंने कहा कि आत्मा और मन मणिपुर चक्र में एंटर कर गए।
अब ये तो एक सब्जेक्ट हुआ, अब उसके बाद आगे क्या होगा, आत्मा और मन कैसे आगे खेल खेलते हैं, उस खेल को समझाने का प्रयास करूंगा, ताकि ये Akashic records की कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग कि पिछले जन्मों से जो चला आ रहा है और आगे हम क्या कर सकते हैं, वो यात्रा कंप्लीट हो जाए, क्योंकि अदरवाइज वीडियो लंबी हो जाएगी। सो दर्शकों, इसको आप Akashic records का फर्स्ट पार्ट समझे, सेकंड पार्ट नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। बाकी दर्शकों, अंत में दोबारा से वही निवेदन कि Astro Intelligence आपका चैनल है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बिल्कुल दबाएं। साथ में जो दर्शक अपने चार्ट मुझसे एनालाइज करवाना चाहते हैं, और नंबर दो, जो हमारे इंस्टीट्यूट में ये वैदिक नॉलेज लेना चाहते हैं, उन सभी के लिए मेरा एक ही फ़ोन नंबर है, that is nine triple eight one six double four eight zero. उसी के माध्यम से दर्शकों आप मुझसे संपर्क स्थापित कर सकते हो। सो सेकंड पार्ट आने तक बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार। बाकी इसके साथ ही मैं मैं आपको ऐड कर दूं दर्शकों, 2022 भी समाप्त हो रहा है। सो अगले नए साल के आगमन पर नया संकल्प लेना है और नए संकल्प में हमें इस अंधकार रूपी राक्षस को खत्म करना है और ज्ञान रूपी प्रकाश को अपने अंदर भी लाना है और समाज के अंदर फैलाना भी है। यही मैसेज देता हुआ दर्शकों मैं आपकी अपनी वाणी को विराम भी देता हूं और आपको सबको नए वर्ष के अच्छे संकल्प के साथ साथ शुभकामनाएं भी देता हूं। धन्यवाद।